Hello cadets, welcome to the second lecture of your 17th chapter, last chapter that is measurement. तो कल अपन ने देखा मेजरमेंट क्यों इंपॉर्टेंट है और अपन ने ये भी बोला, कल ये भी देखा था कि लेंथ क्यों डिफाइन किया गया, टाइम क्यों डिफाइन किया गया, मास वेट क्यों डिफाइन किया गया, यस, और फिर उसके बाद अपना वॉल्यूम, एरिया, ये सब चीज क्यों डिफाइन किया गया, ये सब मैंने बता दिया आपको। अब आज अपन देखेंगे सबसे पहले कि मैट्रिक सिस्टम होता क्या है, ठीक है, यूनिट्स, ऐसा यूनिट्स क्या होती हैं और मैट्रिक सिस्टम क्या होता है, और फिर उसके बाद अपन आगे बढ़ेंगे। चलो तो देखो मैट्रिक सिस्टम, मैट्रिक एक यूनिट्स को नहीं बोला गया है, मैट्रिक एक सिस्टम है। कौन सा सिस्टम? जिसमें हर एक यूनिट और दूसरे यूनिट के बीच में जो रिश्ता हो वो 10 का हो या 10 के किसी पावर का हो, मतलब या तो 10 का या 100 का या 1000 का ही रिश्ता हो। जैसे 1 सेंटीमीटर इज इक्वल टू, या ऐसे बोलो 1 metre is equal to 100 centimetre. ये आपने सुना है क्या? 1 मीटर इक्वल टू 100 सेंटीमीटर तो सुना ही होगा, स्केल वगैरह देखते हो आप लोग। अरे भैया आप सिक्स्थ क्लास में जाने वाले हो ना, तो खुद से सोचो 1 मीटर इक्वल टू 100 सेंटीमीटर, तो कितने का रिश्ता है? 100 का, कि 100 सेंटीमीटर मिलके 1 मीटर बना। तो ये सिस्टम को क्या बोलेंगे? मैट्रिक सिस्टम। मतलब ये जो, जो दो यूनिट्स दी हुई हैं ये मैट्रिक सिस्टम फॉलो कर रही हैं। 10-10 का अंतर हो या 100-100 का अंतर हो, हजार हजार का अंतर हो, तो इसको अपन बोलेंगे मैट्रिक सिस्टम। चमक गया। या फिर देखो जैसे 1 centimetre is equal to 10 millimetre, yes, फिर 1000 मीटर is equal to 1 kilometre. देखो कितने का अंतर है, यहां पर 10 का अंतर, 10 का रिश्ता है, यहां पर 100 का रिश्ता है, यहां पर 1000 का रिश्ता है। तो 10 या 10 की पावर में जब आपस में यूनिट्स वेरी करती हैं तो अपन उसको क्या बोलते हैं? मैट्रिक सिस्टम। ठीक है, देखो ध्यान से देखो और पढ़ो क्या बोल रहा है, डेफिनेशन देखो। A system uses the base 10 place value system. ठीक है, 10 प्लेस वैल्यू सिस्टम यूज कर रहा है, 10, या फिर it means we if we want to convert from one metric unit to other, एक मैट्रिक यूनिट से मीटर से दूसरे में सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, तो just you have to multiply और डिवाइड बाय 10 या फिर any power of 10। Metric system क्या बोलता है, ध्यान से सुनो। मैट्रिक सिस्टम ये बोलता है कि जब भी आपको एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करना है, जैसे मीटर से सेंटीमीटर या सेंटीमीटर से मिलीमीटर या मीटर से किलोमीटर, तो आपको या तो 10 से मल्टीप्लाई या डिवाइड करना पड़ेगा या फिर 1000 से या फिर 100 से, मतलब 10 की पावर से। Are you getting my point? तो देखो जैसे 1 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर कितना हो जाएगा आपका? 1 centimetre can be written as 1 upon hundred metre. तो या तो 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ा या 100 से डिवाइड, 10 से या तो मल्टीप्लाई, 10 से डिवाइड, मतलब 10, 10 या 10 की पावर, इसी के ऊपर डिपेंड करेगा सारी की सारी चीजें। डन।
पक्का? तो इसको बोलते हैं अपन मैट्रिक सिस्टम। मैट्रिक सिस्टम में जो पूरा फॉलो करता है वो है लेंथ और वेट। टाइम के लिए जो मैट्रिक सिस्टम बनाया गया था उसको एक्सेप्टेबिलिटी नहीं मिली, मतलब कोई मानता ही नहीं है, सुना ही नहीं होगा आप, आपने, ठीक है। तो अपन टाइम के लिए क्या मानते हैं, 60 वाला फैक्टर मानते हैं। 60 seconds is equal to 1 minute. घड़ी देखते हो ना, क्लास सिक्स में घड़ी देखना आता है ना, तो पूरा एक चक्कर काटता है, साठ, साठ सेकंड होते हैं तो एक मिनट बढ़ता है, फिर 60 मिनट होते हैं तो एक घंटा होता है, एक घंटे में 60 मिनट्स होते हैं। अरे भी आपको एग्जाम होती है तो आपको एग्जाम में मालूम है ना, आपको 2 घंटे मिले हैं तो आपको मालूम है अच्छा 2 घंटे है तो कितने, 120 मिनट, एक घंटे में 60 मिनट्स, तो आधा घंटा में 30 मिनट, ये सब पता है ना आपको थोड़ा बहुत चीजें। चलो ऑल्दो अपन बात करेंगे एकदम इस तरीके से जैसे आपको कुछ नहीं पता है, वैसे अपन पूरा बात करेंगे, लेकिन फिर भी जो टाइम है वो मैट्रिक सिस्टम फॉलो नहीं करता। हाँ, लेकिन टाइम की जो क्वांटिटी है सेकेंड, उसको अपन बेसिक मैट्रिक सिस्टम में लेते हैं, ठीक है, बट वो फॉलो नहीं करता, मतलब ये 100 100 10 10 वाला फॉलो नहीं करता है। फिर एरिया वॉल्यूम ये करता है, मतलब लेंथ वेट एरिया वॉल्यूम, ये चारों के चारों मैट्रिक सिस्टम फॉलो करते हैं। तो बहुत इजी है याद करना, बस एक लाइन याद करनी है, एक गाना याद करना है, milli centi decimetre deca hecto kilometre, ठीक है क्या, बस। मतलब ये कब मैंने क्लास फिफ्थ में रटी होगी वो अभी तक याद है एकदम, milli centi decimetre deca hecto kilometre. तो इस, इससे आपका पूरा मैट्रिक सिस्टम हो जाएगा, लेंथ भी, वेट भी, एरिया भी, वॉल्यूम भी, जो मैं आपको पूरा प्रॉपर तरीके से निकाल के दिखाऊंगा। ओके, तो मैट्रिक सिस्टम क्या होता है? मैट्रिक सिस्टम एक ऐसा सिस्टम है जिसमें एक यूनिट से दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करने के लिए सिर्फ 10 या 10 की पावर का ही यूज हो, मल्टीप्लाई डिवाइड हो। Are you getting my point? देखो जैसे एग्जांपल मैंने आपके सामने यहां पर दिए, तो this is known as metric system. अब मैट्रिक सिस्टम कौन कौन फॉलो करता है? लेंथ, वेट, एरिया, वॉल्यूम। क्या टाइम फॉलो करता है? नहीं, बट टाइम को भी अपन इस यूनिट में लेते हैं लेकिन वो फॉलो नहीं करता। चमक गया सभी को कैडेट्स? प्रॉपर बताओ, सबको चमक गया? पक्का? अच्छे से लॉक कर दिया जाए? चलो गुड। तो चलो अब अपन देखते हैं बेसिक मैट्रिक यूनिट्स क्या क्या हैं। तो जो अपन ने मैट्रिक सिस्टम बनाया कि भाई 10-10 से बढ़ेगा, 10-10 से कम होगा, या 100-100 से बढ़ेगा, 100-100 से कम होगा, तो एक, एक तो होना चाहिए ना बेस कि हाँ भाई इसमें से 10-10 बढ़ेगा तो ये बोलेंगे, 10-10 कम होगा तो ये बोलेंगे। तो जो बेस क्वांटिटी ली गई वो लेंथ के लिए ली गई मीटर, ठीक है, वेट के लिए ली गई, ली गई ग्राम। अभी अपन बहुत डिटेल में बात करेंगे, पूरा लेंथ के बारे में बात करेंगे, फिर वेट के बारे में, टाइम के बारे में, एरिया के बारे में, वॉल्यूम के बारे में। Don't worry, अभी आपके और आगे 5-6 लेक्चर्स होंगे जिसमें बहुत सारे एग्जांपल्स के साथ टोटल 18 से 20 एग्जांपल्स अपन करेंगे इस पूरे चैप्टर में। तो टेंशन की बात नहीं, जब हम हैं तो क्या गम है, है कि नहीं। चलो अब देखो टाइम के लिए लिया गया सेकेंड, ऑल्दो ये मैट्रिक सिस्टम फॉलो नहीं करता लेकिन बेस क्वांटिटी ली गई कि सेकेंड जो है वो बेस मैट्रिक क्वांटिटी होगी। एरिया के लिए मीटर स्क्वायर, वॉल्यूम के लिए मीटर क्यूब। अब आप बोलोगे सर ऐसा ही यूनिट्स क्या है ऐसा यूनिट मतलब इंटरनेशनल, ठीक है, system of units, international system of units. पूरे इंटरनेशनल, अमेरिका हो, जापान हो, यूरोप हो, कुछ भी हो, चाइना हो, पाकिस्तान हो, इंडिया हो, हर जगह एक्सेप्टेबल है। मतलब लेंथ की एक ऐसी यूनिट जो हर जगह एक्सेप्टेबल है, वाइडली यूज्ड है, सबसे मोस्ट, ठीक है, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स, तो उसको बोला गया मीटर। मतलब जो मैट्रिक यूनिट की जो बेस यूनिट है उसी को बोल दिया गया कि यही अब से ऐसा यूनिट है। ऐसा यूनिट मतलब इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट। पूरे वर्ल्ड में कहीं पर भी एक मीटर को जो बोला जाएगा वो हर जगह माना जाएगा, ठीक है क्या। तो one metre is the international system of unit. Weight, weight का जो बेस मैट्रिक सिस्टम है वो है ग्राम। ग्राम, फिर ग्राम से बड़ी क्वांटिटी और छोटी क्वांटिटी डिफाइन करी गई, लेकिन ग्राम बहुत छोटी क्वांटिटी है, इसलिए अपन ने केजी को, केजी को क्या बना दिया, ऐसा यूनिट्स। मतलब इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स में अपन क्या यूज करेंगे, केजी। मतलब जनरली अपन को किसी भी चीज का आंसर देना रहेगा तो अपन किसमें देंगे, KG, four KG, point two KG, point five KG, ये ऐसा यूनिट्स में। Are you getting my point? तो ऐसा यूनिट क्या है, केजी, लेकिन बेस यूनिट क्या है, ग्राम। तो आपको याद ऐसा यूनिट ही करना है। ये बेस यूनिट का क्या काम है, सब्र रखो, सब्र का फल मीठा होता है। मैं भी आपको बताऊँगा बेस यूनिट्स का क्या काम है, ठीक है। जब मैं लेंथ, वेट, एरिया, वॉल्यूम, जब ये सब कुछ हो जाएगा ना, तब आपको और क्लियर होगा। तो अभी जो डाउट्स आ रहे हैं ना, उनको रखो, पूरे चैप्टर खत्म होते तक वो डाउट्स 99% मर जाएँगे, 1% जो रहेगा उसके लिए तो मैं हूं। मैंने बोला क्या कि मैं यहाँ से आपको छोड़ के जा रहा हूं, ना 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 ना, आपकी एग्जाम होते तक, आपको Sainik School में एंट्रेंस दिलाते तक, और तब तक भी नहीं, उसके बाद आपके आगे की स्टडीज के लिए भी six, seventh, eight, nine, tenth आपके ओलंपियाड्स एग्जाम होते हैं, NTSE national talent search examination, जिसको अगर आप क्वालिफाई करते हो तो आप भारत की धरोहर माने जाते हो, मतलब you are a like prestigious student of India. तो एक गर्व, बहुत गर्व वाली बात होती है एनटीएसई क्वालिफाई करना। तो एनटीएसई हो गया, एनएससीजीएस, केवीपीवाई, वैसे बहुत सारी ओलंपियाड्स होती हैं आपकी, उन सारी ओलंपियाड्स के लिए भी मैं आपको प्रिपेयर कराने वाला हूं। तो मैं तो कहीं आपको छोड़ के जा नहीं रहा हूं, ठीक है, और आपके पास भी ऑप्शन नहीं है छोड़ के जाने का। तो अब अपन को आगे कंटिन्यू करना है, आपको पूरा मतलब इतना इतना ज्यादा अच्छा स्टूडेंट बना देना है कि टेंथ के बाद जब आप इलेवेंथ में जाओ तो मैक्सिमम चीजें आपको आती हो, चाहे भले आप कॉमर्स कॉमर्स के लिए जाओ, मेडिकल के लिए जाओ, इंजीनियरिंग के लिए जाओ, या फिर और किसी आर्ट्स वगैरह के लिए जाओ, या कुछ और एक्स्ट्रा एक्स्ट्राऑर्डिनरी कुछ आप करना चाहो इलेवेंथ ट्वेल्थ में, जो भी करना चाहो, आपको बेस्ट इंसान बनाने की गारंटी। चलो, तो वी एट सोल्यूबल साइंस हमारा यही टारगेट है कि हम फाउंडेशन बच्चों को टेंथ तक इतना अच्छा इतना अच्छा प्रिपेयर करा दें कि इलेवेंथ ट्वेल्थ में वो हर एक एक चुनौतियों से लड़ने के लिए तैयार हो जाए। ओके, चलो, तो देखो टाइम, टाइम के लिए जो आपकी बेस क्वांटिटी है सेकेंड, ऐसा यूनिट भी है सेकेंड। एरिया के लिए मीटर स्क्वायर, ऐसा यूनिट भी मीटर स्क्वायर, वॉल्यूम के लिए मीटर क्यूब, और मतलब सारी सारी चीजें सेम है। देखो लेंथ वाली सेम है, टाइम वाली, एरिया वाली, वॉल्यूम वाली, जो बेस मैट्रिक सिस्टम है उसी को ऐसा यूनिट लिया गया, बस वेट को छोड़ के। बेस मैट्रिक सिस्टम क्या लिया गया, ग्राम, और ऐसा यूनिट क्या लिया गया, केजी। डन।
पक्का? चलो आगे, मेजरमेंट ऑफ लेंथ। लेंथ का मेजरमेंट मैंने बताया क्यों जरूरी है लेंथ का मेजरमेंट, और वो क्या बताता है। Length, measurement of length is usually defined as the size of object. Length, breadth, height, terms like long, short, wide, deep, near, far, etcetera are described as measurement of length. मतलब जब भी आप ऐसे बोलते हो ना कितना दूर है, कितना पास है, कितना गहरा है, कितना ऊंचा है, माउंट एवरेस्ट कितना ऊंचा है, तो ये सारे वर्ड्स के लिए आपको क्या चाहिए? साइज नापना है हर चीज का कि कितना दूर है, साइज नापना है, कितना पास है, कितना ज्यादा अंदर गहरा है, कोई कुआं है मान लो तो कितना गहरा है, कितना डीप है, और माउंटेन है तो कितना ऊंचा है, ठीक है, कोई ऑब्जेक्ट कितना बड़ा है, कितना छोटा है, ये सारे वर्ड्स के लिए, ये सारी चीजों के लिए जो अपन ने यूनिट डिफाइन करी that is length. तो measurement of length is usually defined as the size of object, its length, its breadth, its height. Terms like long, short, wide कितना चौड़ा है, रोड कितनी चौड़ी है, डीप कितना अंदर है, नियर कितना पास, फार कितना दूर, एक्सेट्रा। इन सारे टर्म्स को डिफाइन करने के लिए we have defined measurement of length, और you can say that we have defined length. Clear हो गया? नोट्स बनाते जाना, नहीं तो बिखर जाएंगे कॉन्सेप्ट, बता रहा हूं, ठीक है, इतिर बितिर हो जाएंगे, इतिर बितिर नहीं करना ना, संभाल के रखना है, यूनाइटेड एकदम। तो वैसे ही even distance come under this category. Distance भी, मतलब यहां से मान लो अगर मैं बोलूं कि दिल्ली कितना दूर है, तो वो distance, are you getting my point? तो डिस्टेंस भी लेंथ के अंदर आता है। मतलब आप जब डिस्टेंस नाप रहे हो 100 किलोमीटर, 50 किलोमीटर, 1 लाख किलोमीटर, तो this also comes under length, unit of length, ठीक है। और जरूरत क्या है तो मैंने बताया ही नहीं, तो टेबल बड़ा छोटा हो गया, अलमारी बड़ी छोटी हो गई, भैया सब सब निपट गया। चलो, तो अब इसमें कन्वर्जन है, यूनिट्स हैं, बहुत सारी यूनिट्स हैं। सर कौन कौन सी यूनिट्स हैं? देखो, kilometre, hectometre, decametre, metre, decimetre, centimetre, millimetre. अब आप बोलोगे सर इतनी सारी यूनिट्स, सात सात यूनिट्स है ना, kilometre, hecto, deca, metre, decimetre, centimetre, millimetre, सात सात यूनिट्स हैं। सर कैसे याद रखें? और सर सब में तो क्या क्या इतना इतने सारे फॉर्मूले, सर ये तो नहीं हो पाएगा भैया, नहीं हो पाएगा। एक किलोमीटर में दस हेक्टोमीटर, अब एक हेक्टोमीटर में दस डेकामीटर, एक डेकामीटर में दस मीटर, अब एक मीटर में दस सेंटीमीटर डेसीमीटर, एक डेसीमीटर में दस सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर में दस मिलीमीटर। सर इसको कैसे याद करें? सर कुछ शॉर्टकट, शॉर्टकट बता दो सर, इससे इससे पीछा छुटा दो, पीछा छुटा दो, इससे पीछा छुटा दो, छुटा दो। चलो, इससे इसका पीछा छुटाने के लिए आपको एक चीज याद रखनी है, मिली सेंटी डेसीमीटर, बोलो मेरे साथ, Milli centi decimetre deca hecto kilometre. अब देखो बेस क्वांटिटी यहाँ आती है, जो मैंने बोला था ना मैट्रिक, बेस मैट्रिक क्वांटिटी मैंने बताया था, ऐसा यूनिट अलग होती है, बेस मैट्रिक क्वांटिटी अलग। तो बेस मैट्रिक क्वांटिटी मतलब जो आपने डिफाइन करी, फिर उससे बड़ी क्वांटिटी जब 10-10 बड़ी क्वांटिटी करते जाओगे तो वो होते, होते जाएगा डेका, हेक्टो और किलो, और उससे छोटी क्वांटिटी करते जाओगे तो डेसी, सेंटी एंड मिली। तो ये बेस क्वांटिटी अपन ने डिफाइन करी। जैसे लेंथ के लिए क्या डिफाइन करी बेस क्वांटिटी? मीटर। क्या डिफाइन करी? मीटर। ये याद रखना, बेस क्वांटिटी क्या डिफाइन करी? मीटर। अब एक मीटर में कितने, अगर एक मीटर को मैं जब भी दिया हुआ है, मान लो मैं आपको बोल दूं 10 मीटर है, ठीक है क्या, तो 10 मीटर को एक सेकंड, चलो, तो बेस क्वांटिटी अपन ने क्या डिफाइन कर ली? मीटर। एक सेकंड, ये थोड़ा उल्टा लिखा गया है, एक सेकंड, ये एरो उल्टे होंगे, ये उधर वाले एरो होंगे और ये इधर वाले एरो होंगे, ठीक है, सुधार लेना अगर इसको नोट्स बना ली हो तो। वैसे तो अभी तो कहाँ तुरंत ही दिखाया था मैंने। देखो this one will comes in this side, T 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 T. बनाते जाओ, नोट्स बनाते जाना पूरा प्रॉपर। और वैसे समझ लो, पहले समझ लो। हाँ देखो, अब बेस क्वांटिटी में जब आप 10 मल्टीप्लाई करते जाओगे, ठीक है, तो एक मीटर, एक मीटर किसके बराबर होगा? 10 सेंटीमीटर। 10 से मल्टीप्लाई करोगे तो आप उधर जाते जाओगे डेसीमीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर में। तो मिलीमीटर हो गया, फिर यहां पर क्या हो गया? डेसीमीटर, फिर उसके बाद यहां पर क्या हो गया? सेंटीमीटर, फिर यहां पर क्या हो गया? मिलीमीटर। तो इसका मतलब मीटर में जब आप 10 मल्टीप्लाई कर दोगे तो बन जाएगा डेसीमीटर। मतलब एक मीटर कितने डेसीमीटर के बराबर? 10, ठीक है, 10 से मल्टीप्लाई कर दिया। फिर डेसीमीटर में आप और 10 मल्टीप्लाई कर दो तो एक डेसीमीटर कितने के बराबर है? 10 सेंटीमीटर के बराबर। फिर एक सेंटीमीटर कितने मिलीमीटर के बराबर है? 10 मिलीमीटर के बराबर। तो मतलब आपको याद क्या करना है, ये जो मैंने इससे पहले बताया था ये पूरा ऐसे याद करने की जरूरत नहीं है, ऐसे में तो कंफ्यूज हो जाओगे। तो क्या याद करो, ये गाना याद करो, milli centi deci base value metre, milli centi decimetre deca hecto kilometre. अब क्या याद रखना है कि ये जो बेस क्वांटिटी है उससे इधर आते जाओगे तो वो छोटी क्वांटिटीज हैं, ठीक है, और उसके उधर जाते जाओगे तो बड़ी क्वांटिटीज हैं। Are you getting my point? मतलब किलोमीटर सबसे बड़ी क्वांटिटी है, 1 किलोमीटर सबसे ज्यादा होता है, और उससे छोटी क्वांटिटी हेक्टोमीटर, उससे छोटी क्वांटिटी डेकामीटर, उससे छोटी क्वांटिटी आपकी जो बेस वैल्यू है मीटर, फिर उससे कम डेसीमीटर, उससे कम सेंटीमीटर, उससे कम millimetre. Are you getting my point? और इन सब में 10 का अंतर है। देखो 10 मिलीमीटर मिला करके 1 सेंटीमीटर बना, फिर 10 सेंटीमीटर मिला करके 1 डेसीमीटर बना, फिर 10 डेसीमीटर मिला करके 1 मीटर बना, फिर 10 मीटर मिला करके 1 डेकामीटर बना, 10 डेकामीटर मिला करके 1 हेक्टोमीटर बना, और 10 हेक्टोमीटर मिला करके 1 किलोमीटर बना। तो कितने का अंतर है? 10 10 का। तो ये मैट्रिक सिस्टम भी फॉलो किया पूरा।
यस, अब एक मीटर कितना डेकामीटर होगा, तो डिवाइड कर दो टेन से। जब आप टेन से डिवाइड कर दोगे तो डेकामीटर आ जाएगा, फिर टेन से डिवाइड कर दोगे तो हेक्टोमीटर, फिर टेन से डिवाइड कर दोगे तो किलोमीटर। और किलोमीटर है, मान लो मैं बोल दूं कि फाइव किलोमीटर है, तो बताओ कितना हेक्टोमीटर, तो आप क्या करोगे, किलोमीटर से हेक्टोमीटर के लिए दस से मल्टीप्लाई करना है, तो फाइव में टेन मल्टीप्लाई कर दिए तो फिफ्टी, फिफ्टी हेक्टोमीटर। अब हेक्टोमीटर से डेकामीटर मीटर में कन्वर्ट करना है तो फिर किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, टेन से, तो मल्टीप्लाई कर दिया टेन से तो five hundred decametre. Are you getting my point? तो अगर मान लो आपको क्वेश्चन दिया हुआ है कहीं पर कि कन्वर्ट करो किलोमीटर को डेसीमीटर में डायरेक्ट, मान लो मैं बोल दूं थ्री किलोमीटर है, इसको कितना डेसीमीटर होगा, डेसीमीटर, डेसीमीटर में डी छोटा होता है, डेसीमीटर कितना डेसीमीटर होगा, थ्री किलोमीटर कितना डेसीमीटर होगा, तो आप बोलोगे चलो किलोमीटर से डेसी जाना है तो ten, hundred, thousand, ten thousand. Yes, देखो किलो से हेक्टो करोगे तो टेन, हेक्टो से डेका करोगे तो फिर टेन, मतलब हंड्रेड, डेका से बेस क्वांटिटी में आओगे तो थाउजेंड, फिर यहां से डेसी में आओगे तो टेन थाउजेंड, मतलब टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है, तो थ्री को टेन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो thirty thousand decimetre. Deci, are you getting my point? मतलब सिर्फ ये याद हो, milli centi decimetre deca hecto kilometre, तो आप किसी को भी कहीं से भी कहीं पर कन्वर्ट कर सकते हो। याद रखना, यहां से किलोमीटर से हेक्टोमीटर में कन्वर्ट करना है तो टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिर टेन से मल्टीप्लाई, टेन से मल्टीप्लाई, टेन से मल्टीप्लाई, टेन से मल्टीप्लाई, और उधर से मिली से हेक्टो में आना है तो टेन से डिवाइड करना पड़ेगा, टेन से डिवाइड। जैसे अगर मैं बोल दूं आपको पांच हजार सेंटीमीटर है, बताओ ये कितने डेकामीटर के बराबर होगा, ठीक है, पांच हजार सेंटीमीटर ये कितने डेकामीटर के बराबर होगा, तो आपको कहां से कहां आना है, ये देखो आपको सेंटीमीटर से डेकामीटर में आना है, तो दस से डिवाइड, सौ से डिवाइड, हजार से डिवाइड। जब आप हजार से डिवाइड करोगे तो आपको डेकामीटर मिलेगा। तो जैसे ही आपने हजार से डिवाइड किया, zero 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 cut गया, फाइव डेकामीटर, मतलब पांच हजार सेंटीमीटर पांच डेकामीटर के बराबर है। बताओ ये याद करना पड़ा क्या? नहीं, मिल गया छुटकारा। Thank you so much भैया, आपने इससे छुटकारा मिला दिला दिया। तो आपको क्या याद रखना है, मिली सेंटी डेसीमीटर, बोलो मेरे साथ, डेका हेक्टो किलोमीटर। किलोमीटर से मिलीमीटर तक आते समय मल्टीप्लाई करना है और इधर से उधर जाते समय डिवाइड करना है। चमक गया, कन्वर्ट कर लोगे पक्का। चलो तो इस लेक्चर को तो अपन आज यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चंस करके फिर वेट देखेंगे, टाइम देखेंगे, एरिया देखेंगे, वॉल्यूम देखेंगे, करेंसी देखेंगे, अपना सपना मनी मनी क्यों। फिर उसके बाद अपन थोड़ा सा टेम्परेचर, ठीक है, कोरोना का बुखार नापेंगे और ये चैप्टर को समाप्त करेंगे। इसी के साथ आप फ्री हो जाओगे पूरे मैथमेटिक्स से, पूरे 17 चैप्टर्स अगर आपने कर लिए और इसके बाद एक्सरसाइज कर ली, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिए, तो मैं स्टैम्प पेपर में लिख के देने वाला हूं कि आपका गारंटीड है Sainik School में एग्जाम क्वालिफाई करना, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको प्रैक्टिस करनी है थोड़ी सी स्पीड बढ़ाने की, स्पीड और जरूरत है एग्जाम के लिए। कॉम्पिटेटिव एग्जाम में देखो आपका 100% माइंड का एक्टिविटी, एक्टिव होना बहुत जरूरी है। दूसरा आपकी स्पीड थोड़ी तेज होनी है। तीसरा एक्यूरेसी, कि जल्दी जल्दी में गलती ना कर दो, 2 को 3 लिख दिया, 4 को 5, अरे भाई बड़ा दुख होता है जब ऐसे आती हुई चीजें अगर आप सिली मिस्टेक्स करके आते हो, तो सिली मिस्टेक्स नहीं करनी है। तो यही आपको प्रैक्टिस करनी है, जिसके लिए आपको बहुत सारे टेस्ट मिल जाएंगे जिससे आप प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है क्या। चलो तो आज इस क्लास को यहीं पर एंड करते हैं, तो नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे। अब आपको आगे ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि एक बार आपको समझ में आ गया मैट्रिक सिस्टम क्या है, अब आगे जब मैं वेट का बताऊंगा तो बहुत जल्दी करूंगा, इतना टाइम नहीं लगाऊंगा फिर उसमें। Are you getting my point? चलो तो ये थोड़ा आपका बड़ा वीडियो बन गया, कोई बात नहीं। तो हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।